मेरे प्यारे साथियों, आप सभी ने देखा होगा कि कल देश ने एक बड़ा निर्णे लिया है, गिन निर्णे है जननायक करपुरी ठाकुर जी को भारत रत्न देने का आज की युवापीडी के लिए करपुरी ठाकुर जी के बारे में जानना, उनके जीवन से सिखना बहुत ज़रूरी है ये बीजेपी की हमारी सरकार का सोभाग्य है कि उसे जननायक करपुरी ठाकुर को भारत रत्न से सम्मानित करने का आउसर मिला बेहद गरीबी और सामाजिक असमानता जैसी चुनोतियों से लड़ते हुए वो राष्ट जीवन में बहुत उंचे मुकाम पर पहुँचे थे वो दो बार बिहार के मुख्यमंत्री भी रहे थे इसके बावजूद अपना विनम्र स्वभाव और समाज के सभी वरकों के लिए काम करना कभी नहीं छोड़ा जननायक करपुरी ठाकोर हमेशा अपनी सादगी के लिए जाने जाते रहे उनका पूरा जीवन सामाजिक नयाय और वन्चीतों के उत्थान के लिए समर्पित रहा आज भी उनकी इमानदारी की मिसाल दी जाती है गरिब का दुख समझना गरिब की चिंता कम करने के लिए प्रयास करना गरिब कल्याण को अपनी प्रात्विक्ता बनाना गरिब से गरिब लाभारती तक पहुंचने के लिए विक्सिद भारत संकल्प यात्रा जैसे अभियान चलाना सबाज के पिछड़े और अती पिछड़े वर्गों के लिए निरंतर नहीं योजनाय बनाना हमारी सरकार के इन सभी कार्यों में करपुरी बाबु के विचारों से मिली प्रेरणा आप देख सकते हैं आप सभी उनके बारे में पढ़ें उनके आदर्शों को अपने जीवन का हिस्सा बनाएं इससे आपके व्यक्तित्व को एक नई उंचाई मिलेगी